साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो जैसा कि हमने पिछले पार्ट में water को पढ़ा था और मैंने आपको बोला था कि आपका जो ये water चैप्टर है वो आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके सी एस आई आर के लिए इंपॉर्टेंट है, किसी भी आप बायोलॉजी इंटरव्यू में जाएंगे वहाँ के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। और मैंने आपको बोला था कि आपका जो Hydrogen एलिमेंट होता है, चूंकि water जो होता है उसमें Hydrogen इन्वॉल्व होता है और Hydrogen एक ऐसा एलिमेंट है जहां से बहुत सारे क्वेश्चन डिजाइन होते हैं। और एज अ बायोलॉजी स्टूडेंट आपको दुनियादारी ना पता हो, लेकिन एटलीस्ट आपको water के बारे में, Hydrogen के बारे में, मतलब कुछ ऐसे कंपाउंड्स हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। उसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आपका water आता है। इसके अलावा Hydrogen से ही निकलते हैं तो Hydrogen के बारे में आपको पता होना चाहिए। और एटलीस्ट आपको एटलीस्ट जो आप बहुत ज्यादा पढ़ते हैं वो आप एच टू ओ टू पढ़ते हैं। परऑक्साइड का आप परऑक्सीसोम से रिलेशन होता है, बहुत जगह पे आप इसका नाम पढ़ते हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। और इसी बेसिस की वजह से icmr जो है वो आपसे एक्सपेक्ट करता है कि आपको इनके बारे में आपको पता होगा और सेक्शन ए में वो इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आपको देता है। तो आज हम यहाँ पे इस पर्टिकुलर टॉपिक में जो हम टॉपिक पे यहाँ पे चर्चा करने वाले हैं वो आपका Hydrogen टॉपिक पे हम यहाँ पे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे क्वेश्चन भी पेस्ट किया हुआ है। ये आपका क्वेश्चन है 2020 के icmr में पूछा गया है कि most abundant element in the universe. तो सिंपल सा आपको क्या करना है, जब मैंने आपको बोला है ना, अगर आप जैसे Hydrogen है इन चीजों को जाके पढ़ोगे तो सिंपल एनसीईआरटी जब आप खोलोगे तो वहां पे पहली लाइन आपकी लिखी हुई है, hydrogen is the most abundant element in the universe and the third most abundant on the surface of the globe is being visualized as the major future source of energy. तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यानी कि यहीं पर ही आपका आंसर निकल कर आ गया। कह रहा है कि most abundant element in the universe, तो यानी कि आपको यहाँ पे समझ में भी आ रहा है कि ये लाइन आखिर है कहाँ से। तो ये आपकी एनसीईआरटी की लाइन है। इसी वजह से मैं आपको बोलता हूँ कि थोड़ा सा बस एक बार आपको एनसीईआरटी रीड करना है जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर निकल कर आएगा वो आपका Hydrogen हो जाएगा, जो कि आपका यहाँ से हो गया। तो जब ये Hydrogen तक पहुंचे हैं तो अब हम Hydrogen के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को यहाँ पे समझ लेते हैं जो कि आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इसको हम यहाँ पे समझते हुए चलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पे मैंने इसको लगाया हुआ है कंटेंट। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अ, एक सेकेंड, हाँ, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Hydrogen जो है इसके बारे में अगर हम दो चार बातें समझना चाहें तो Hydrogen जो होता है ये आपका सिंपलेस्ट एटॉमिक स्ट्रक्चर होता है among all the element around in the nuclear nature में जितने भी एलिमेंट्स हैं उसमें सबसे सिंपल है, क्योंकि आपके पीरियोडिक टेबल में जो पहला एलिमेंट है वो आपका क्या है, Hydrogen है। In atomic form it consist of only one proton and one electron. However in elemental form it exist as a diatomic form में होता है। मतलब क्या होता है, जब आपने पढ़ा होगा कि कहानी क्या होती है, कहानी तो यही होती है कि आपके एटम होते हैं और एटम के बाद क्या होता है, मॉलिक्यूल होता है। तो यानी कि जब ये एलिमेंट्स के फॉर्म में आता है तो दो Hydrogen के मॉलिक्यूल मिलके H2 बनाते हैं। तो ये आपके डाई एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन में है, ये बताया गया है। और जब ये एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन में होता है तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि इसके पास प्रोटॉन होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, लेकिन Hydrogen जो आपका वन एच वन होता है, जब ये आप इसको मैं अभी धीरे धीरे अभी आगे बढ़ेंगे तो मैं इसको समझाऊंगा कि वन एच वन आपका एकमात्र ऐसा एलिमेंट है जिसके पास न्यूट्रॉन नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये भी बहुत बढ़िया डिजाइन हो सकता है कि Hydrogen में क्या नहीं है, तो Hydrogen के पास क्या नहीं है, न्यूट्रॉन जो है वो Hydrogen के पास नहीं है। इसके बाद ये जो मॉलिक्यूल डाई एटॉमिक होता है इसको हम क्या बोलते हैं, डाई Hydrogen बोलते हैं। It forms more compound than any other compound, समझ रहे हैं। तो ये बहुत सारे कंपाउंड के साथ मिलके अपना कंपाउंड, अ, स्ट्रक्चर बनाते हैं। अब अगर हम बात करते हैं पीरियोडिक टेबल की, अगर हम बात करें तो किस तरीके से पोजीशन निर्धारित हुआ है Hydrogen का, तो Hydrogen जो है ये आपका फर्स्ट एलिमेंट है, इसको आपको याद रखना है, पूछ लेगा, सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि कौन सा एलिमेंट आपका फर्स्ट है पीरियोडिक टेबल में, तो वो आपका Hydrogen है। Its placement in the periodic table has been a subject of discussion as you know by the that the element in the periodic tables are arrange according to their electronic configuration के आधार पे किया गया है या एटॉमिक नंबर के आधार पे जो किया गया है। अब यहाँ पर क्या है कि Hydrogen का अगर आप वन-, सिंपल सा कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो ये आपका वन एस वन होता है, और ये जो कॉन्फ़िगरेशन होता है तो यानी कि किसी भी इलेक्ट्रॉन को क्या होता है कि अगर उसको स्टेबल होना है तो उसके अपने क्या होता है कि यही तो आप पढ़ते हैं कि उसको अपने आउटर मोस्ट ऑर्बिटल में 8 इलेक्ट्रॉन उसको चाहिए होते हैं या तो फिर उसको 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, जिस तरीके की उसकी सेल्स होंगी। तो एस के पास कितने होने चाहिए, एस की बात अगर मैं करता हूं तो एस को अपने पास में 2 इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो यानी कि Hydrogen को स्टेबल होने के लिए क्या चाहिए होता है, 1 इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है। तो यानी कि ये जो इसका बिहेवियर होता है ये सिमिलर होता है to the outer electronic configuration of the alkali metal. जितने भी आपके एल्कली मेटल्स होते हैं उनका कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो आपका वन एस वन लास्ट में होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सोडियम की बात करते हैं तो इसका एटॉमिक नंबर 11 होता है, जब इसका क्लासिफिकेशन करेंगे तो आपका 2 8 1 आता है। तो यानी कि एक इलेक्ट्रॉन बाह्यतम कोश में सोडियम के पास भी है और एक इलेक्ट्रॉन आपके Hydrogen के पास भी है। तो Hydrogen जो होता है वो बहुत सारी बातों में सिमिलैरिटी शो करता है एल्कली मेटल्स के साथ, ठीक है, which belong to the first group of the periodic table. इसके अलावा इस इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये अदर हैंड लाइक हैलोजन जो आपके होते हैं, जिसको मैं आपको पढ़ाऊंगा, बहुत इंपॉर्टेंट पीरियोडिक टेबल में कुछ एलिमेंट्स हैं, नोबल गैस, हैलोजन, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जो आपके हैलोजन क्लासेस होते हैं उनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, N S two N P five होता है, ठीक है। तो ये उनसे भी अपनी configuration belonging to the seventh, uh, seventeenth group, जो कि हैलोजन का ग्रुप जो होता है वो सेवनटीन्थ ग्रुप होता है, जब आप क्लासिफिकेशन को पढ़ेंगे तो उनसे क्या करता है, ये सिमिलैरिटी को शो करता है, यानी कि it is salt by the one electron to the corresponding noble gas configuration. यानी कि अपने इसको क्या चाहिए, हेलो, अ, 8 इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो अगर इसमें ए-, 5 2 7 है, एक इलेक्ट्रॉन अगर इसको मिल जाएगा तो ये आपका हैलोजन की श्रेणी में आ जाएगा। तो ये जो होता है Hydrogen जो है ये आपका यूनिक एलिमेंट है जो कि हैलोजन से भी सिमिलैरिटी रखता है और आपका किससे सिमिलैरिटी रखता है, आपका किससे सिमिलैरिटी रखता है, एट, अ, एल्कली मेटल्स के साथ क्या होता है, ये आपकी सिमिलैरिटी को शो करता है। तो यहाँ तक कहानी आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ hydrogen therefore has resemblance to alkali metal which loss one electron to form an unipositive ion बना लेगा As well as with halogen which gain one electron to form uninegative ion. यानी कि क्या है कि Hydrogen में क्या है, अगर जिस तरीके से मेटल्स जो होते हैं अगर ये अपना एक इलेक्ट्रॉन निकाल देगा सोडियम तो ये स्टेबल हो जाएगा, और हैलोजन क्या होते हैं, अगर वो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर लेंगे तो वो स्टेबल हो जाएंगे। तो Hydrogen के साथ भी यही है, मान लो कि इसका वन कॉन्फ़िगरेशन है, अगर एक मिल गया तो ये दो हो गया, निकल गया तो बात ही खत्म हो गई, तब भी स्टेबल हो गया। समझ रहे हो? तो बस इतनी कहानी आपको याद रखनी है। और बाकी अगर दुनियादारी अगर बेसिक केमिस्ट्री भी नहीं जानते हो तो अगर मैं इन सब चीजों को क्लीन करके बहुत ही सुंदर सा अगर मैं आपको समझा दूं तो आपको केवल इतना याद रखना है कि आपका Hydrogen है पहला पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट एलिमेंट है, इसके अलावा सबसे मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट है आपके यूनिवर्स में, और थर्ड मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट है सरफेस ऑफ the globally. अगर आप बात करेंगे तो ग्लोब में मोस्ट एबंडेंट जो है वो आपका थर्ड नंबर पे आपका आता है। इसके बाद जो आपको याद रखना है, इसकी जो सिमिलैरिटी होती है ये हैलोजन से सिमिलैरिटी शो करता है और आपके किससे शो करता है, एल्कली मेटल से शो करता है। बस इतनी बात आपको याद रखनी है, ठीक है। Like alkali metals hydrogen forms oxides बनाता है, हैलाइड बनाते हैं, सल्फाइड बनाते हैं। However unlike alkali metals it has a very high ionization enthalpy होता है and does not possess metallic characteristic under normal condition में उतना ज्यादा मेटालिक कैरेक्टरिस्टिक नहीं शो करता है। बाकी इस, इस पॉइंट से बहुत क्वेश्चंस नहीं आएंगे। अब यहाँ पे मैं इसको शॉर्ट में आपको समझाना चाहूँ कि क्या-क्या सिमिलैरिटीज हैं हैलोजन के साथ इनकी, तो इन बात को समझने के लिए आपको बहुत ही अच्छे से समझना होगा कि हैलोजन भी जनरल आउटर कॉन्फ़िगरेशन आपका N S two N P C one होता है, जो कि क्या करते हैं, इनकी टेंडेंसी होती है to gain one electron and attain nearest noble gas configuration में आ जाते हैं। सिमिलरली Hydrogen को भी अपना एक इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना क्या करने के लिए, to form H minus ion and attain nearest noble gas helium configuration में ये पहुंच जाता है। तो समझ में आ गई बात। इसी तरीके से अगर हम आयोनाइजेशन एनर्जी की बात करते हैं तो वो भी आपका लगभग सेम, सेम होता है। Hydrogen मॉलिक्यूल आपके डायटॉमिक होते हैं और उसी तरीके से जितने भी आपके हैलोजन्स होते हैं उसमें आपका फ्लोरीन आता है। अब ये हैलोजन कौन होते हैं ये भी याद रखना। हैलोजन में आपका फ्लोरीन आता है, क्लोरीन आता है, ब्रोमीन आता है, ये सारे एलिमेंट्स जो होते हैं ये आपके हैलोजन क्लास में आते हैं। और कभी आपने पढ़ा होगा कि हैलोजन में F2 पढ़ा होगा, Cl2 पढ़ा होगा, तो ये भी डायटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन में होता है और Hydrogen भी जो होता है वो अपना डायटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन में होता है। बस आपको इतनी बात याद रखनी है। इसके अलावा Hydrogen जो होता है वो आपका हाइड्राइड बनाता है कार्बन के साथ, जैसे आपका CH4 है। जस्ट लाइक हैलोजन भी अपना हाइड्राइड बनाते हैं, जैसे कार्बन के साथ मिलकर Cl4 बना लेता है। तो ये तीन सिमिलैरिटी है जो आपको याद रखना है। अब डिफरेंस क्या होगा? डिफरेंस ये होता है कि Hydrogen जो होता है इतना रिएक्टिविटी शो नहीं करता है, तो Hydrogen जो है वो आपका लेस रिएक्टिव है कंपेयर टू the halogen, और इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ऑफ Hydrogen की कम होती है कंपेयर टू the halogen के। तो इस तरीके से जो आपका, अ, यूनिक प्रॉपर्टी आपकी Hydrogen की दिखी, तो इसी वजह से ये तरीका सही है कि हम इसको पीरियोडिक टेबल में अलग ही रखें। इसी वजह से ना इसको एल्कली मेटल्स के साथ मिक्स किया गया है और ना इसको हमने मिक्स किया है हैलोजन के साथ, समझ रहे हैं। और इसकी जो सिमिलैरिटी है वो मुझे दोनों के साथ देखने को मिल रही है, लेकिन इतनी ज्यादा सिमिलैरिटी नहीं है कि मैं किसी एक में ले जाके इसको रख दूं। तो कहानी समझ में आ गई है।
मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट आपसे पूछा जाएगा तो हम क्या आंसर करेंगे? Hydrogen आंसर करेंगे। अब यहीं पर थोड़ी चीजें आप यहाँ पे पढ़ते जाइए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर मैं डाई Hydrogen की बात करता हूं तो डाई Hydrogen जो होता है ये आपका मोस्ट एबंडेंट एलिमेंट होता है इन द यूनिवर्स में। 70% of the total mass of the universe जो होता है उसमें डाई Hydrogen पाया जाता है and is the principal element in the solar atmosphere में आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। The giant planets Jupiter and Saturn consist mostly of the hydrogen. हालांकि इतने डीप पे नहीं जाएंगे, ये आपका इंटरेस्टिंग कहानी है कि जुपिटर वगैरह में भी जो आपके ग्रह होते हैं वहां पर भी आपको Hydrogen देखने को मिलता है। बहुत ही लाइट नेचर होता है, it is a much less abundant on the earth surface, लेकिन ये अर्थ की एटमॉस्फेयर में बहुत ही कम पाया जाता है, 0.15% होता है। Of course in the combined form it constitute 15% ये अर्थ क्रस्ट में आपको देखने को मिलेगा। In the combined form besides in the water it occurs in the plant और एनिमल टिश्यू में होता है, जो कि क्या करेगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, हाइड्राइड्स वगैरह को बनाने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बस बहुत ज्यादा आपको नहीं जानना है, आपको केवल इतना जानना है कि आपके धरती माता में Hydrogen जो है वो कम है, ठीक है, यूनिवर्स में सबसे ज्यादा है, 70% के केस में आपको डाई Hydrogen देखने को मिलेगा। बस इसके बाद ये कहानी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी जो कि मैं अब आपको पढ़ाने जा रहा हूं, और वो कहानी आपकी चलती है आइसोटोप्स के रिगार्डिंग, जिसके बारे में हमने पिछली बार भी चर्चा किया था। Hydrogen के 3 आइसोटोप होते हैं, प्रोटियम होता है जिसको हम वन एच वन कहते हैं। इसकी जो इंटरेस्टिंग बात है इसमें न्यूट्रॉन नहीं है, बस इतनी कहानी याद रखनी है। ड्यूटीरियम जो होता है ये आपका, मैंने बताया ना, ये आपका हैवी water बनाने के काम आता है, डी टू ओ बनाने का काम आता है, और न्यूक्लियर रिएक्शंस जो होती है वहां पे ये एजा क्या काम करता है, मॉडरेटर का काम करता है, रिएक्शंस को धीमा करने का काम करता है। बस इसके बाद जो ट्राइटियम होता है वन एच थ्री होता है, और ये क्या है आपका, ये आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, बस आपको इतना ध्यान रखना है। These isotopes differ from one another in respect of the presence of the neutron. Ordinary hydrogen protium में न्यूट्रॉन नहीं होता है, यहाँ पे वो बात लिखी हुई है। ड्यूटीरियम को हम हैवी Hydrogen कहते हैं, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि which of the following is known as a heavy hydrogen, तो हम क्या आंसर करेंगे, ड्यूटीरियम को आंसर करेंगे। इसके बाद ट्राइटियम जो होता है has 1 and tritium has 2 neutron in the nucleus. तो ये आप जब कैलकुलेट करोगे तो आपको देखने को मिल जाएगा। ये मैंने आपको पहला लेक्चर मैंने आपको समझाया है किस तरीके से आप न्यूट्रॉन्स की वैल्यू को, प्रोटॉन्स की वैल्यू को कैलकुलेट करोगे, और आइसोटोप्स की डेफिनेशन को भी हमने वहां पे डिस्कवर किया है, मतलब सम-, समझा है। In the year 1934 American scientist Urey, ये नाम इंपॉर्टेंट है, यूरे को नोबेल प्राइज दिया गया for separating hydrogen isotope of mass number 2 by the physical method. यानी यूरे ने मास नंबर 2 का मतलब ड्यूटेरियम को प्यूरिफाई किया, समझ रहे हो। बस इतना बात आपको याद रखना है, क्योंकि घुमा के पूछ लेगा यहाँ पे तो मास नंबर 2 लिखा है, तो मास नंबर 2 किसका है, वन एच वन क्या है, प्रोटियम है, वन एच टू क्या है, ड्यूटीरियम है। तो अगर घुमा के क्वेश्चन पूछ लिया कि यूरे साहब ने को जो नोबेल प्राइज मिला था वो किस बेसिस पे मिला था, तो उनको जो नोबेल प्राइज दिया गया था वो उनको इस बेसिस पे दिया गया था कि उन्होंने ड्यूटेरियम की डिस्कवरी किया या ड्यूटेरियम को सेपरेट किया। द प्रीडोमिनेंट फॉर्म जो होता है वो आपका प्रोटियम जो होता है वो आपका कॉमन होता है, मोस्ट कॉमन जो आपको देखने को मिलेगा प्रोटियम होगा। टेरेस्ट्रियल Hydrogen कंटेंट इतने परसेंटेज ड्यूटेरियम होता है, mostly in the form of HD. The tritium concentration is about बहुत ही कम, वन एटम पर टेन की पावर एटीन देखने को मिलेगा। Of these isotope only tritium जो होता है वो आपका रेडियो एक्टिव है, जो मैंने आपको बता दिया है। लो एनर्जी रिलीज करता है, जो कि आपका क्या है, बीटा निगेटिव पार्टिकल्स को एमिट करता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जब आप रेडियो एक्टिविटी पढ़ते हैं तो आपकी तीन रेज होती हैं, अल्फा बीटा गामा डेल्टा भी शायद होता है। तो ये जो होता है, जो आपका, अगर आपसे पूछा जाएगा कि जो आपका ट्राइटियम है वो कौन सी रेज को एमिट करता है, तो यानी कि वो कौन सी रेज को एमिट करता है, वो बीटा पार्टिकल्स को एमिट करता है। बाकी हाफ लाइफ जो है वो इसकी बारह ईयर जो है वो इसकी हाफ लाइफ है। तो यहाँ पर जो आपको चार पांच बातें आपको प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्राइटियम याद रखना है, यूरे साहब को याद रखना है, ठीक है। कॉमन अगर आपसे पूछा जाएगा कि कौन सा सबसे कॉमन है तो मैं क्या कहूंगा, प्रोटियम को मैं कहूंगा। यूरे साहब ने डिस्कवर किया उसको मैं याद रखूंगा। ट्राइटियम जो है वो रेडियो एक्टिव है और बीटा पार्टिकल एमिट करता है। ये चार पांच जो बुलेट पॉइंट है वो मैं याद रखूंगा। इसके बाद अगर मैं आगे बढ़ता हूं, इसी क्रम में अगर मैं कंपैरिजन करला देता हूं, इसमें एक चार्ट बना है एनसीईआरटी में, हालांकि ये केमिस्ट्री में बहुत जाएंगे नहीं जाएंगे, तो केमिस्ट्री का ये पूरा यहाँ पे सारी कहानी दी गई है, जिसमें मुझे जो आपको याद रखना है, अगर एबंडेंस की बात करते हैं तो सबसे ज्यादा रिलेटिव एबंडेंस जो है वो आपका Hydrogen ही सबसे ज्यादा है, ड्यूटेरियम कम है, ट्राइटियम और कम है। बाकी डेंसिटी वगैरह यहाँ पे आपको कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है जो आपको याद करना चाहिए, बस आपको केवल इतना याद रखना है कि सबसे ज्यादा आपको कौन देखने को मिलेगा, Hydrogen आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा, ड्यूटेरियम ट्राइटियम जो होता है वो आपको कम देखने को मिलता है, ठीक है। ये वाली कहानी हो गई। इसी तरीके से आइसोटोप का मैंने एक और फिगर यहाँ पे लगाया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आइसोटोप की डेफिनेशन जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि different form of the same element होते हैं जिनके एटॉमिक नंबर सेम होते हैं लेकिन मास नंबर डिफरेंट होता है। The different isotope for element have different number of the neutron. अगर आप इसके और कैलकुलेट करोगे तो आपको न्यूट्रॉन का नंबर डिफरेंट मिलेगा। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन आपका बनेगा। The chemical properties of all the isotope of an element are same होता है as they have same number of electron होते हैं, but due to the difference in their mass number they have different physical property. Mostly क्या होती है, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी ही डिफरेंस होती है, केमिकल प्रॉपर्टी सेम होती है। Despite having same chemical property their activity in different because difference in their enthalpy of the bond dissociation होता है। बाकी तीन आपके होते हैं, प्रोटियम हो गया जिसको हम ऑर्डिनरी Hydrogen कहते हैं, वन एच वन के बारे में मैंने आपको बता दिया, इसमें न्यूट्रॉन नहीं है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा ड्यूटेरियम जो होता है इसको मैं क्या कहूंगा, हैवी Hydrogen कहूंगा, वन प्रोटॉन वन न्यूट्रॉन इसके पास होता है और एक इलेक्ट्रॉन भी इसके पास होता है, ठीक है। इसके बाद ये हो गया ट्राइटियम जो होता है ये आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, इसका जो हाफ लाइफ है वो साढ़े बारह साल है, बीटा पार्टिकल्स को ये एमिट करता है, ठीक है। बस इतनी कहानी याद रखनी है। और यूरे साहब ने क्या किया है, ड्यूटेरियम को आइसोलेट किया था और इसीलिए यूरे साहब को क्या दिया गया, नोबेल प्राइज दिया गया। किस ईयर में दिया गया, नाइनटीन थर्टी फोर में दिया गया। हालांकि ईयर नहीं इंपॉर्टेंट है, बट हेरोल्ड सी यूरे का नाम आपको याद रखना है।
तो यहाँ तक कंफ्यूजन आपको नहीं आएगी। अब यहाँ पे थोड़े और इंपॉर्टेंट चीज दिए गए हैं। Since the isotope have the same electronic configuration they almost same chemical property, जो हमने अभी ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। इसके बाद जो कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो इसी Hydrogen में एक मिक्सचर होता है कार्बन मोनोऑक्साइड और Hydrogen, इसको हम वाटर गैस कहते हैं। तो ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अभी मैं इस तरह की कुछ गैसेस होती हैं जिसको इसी को सिन गैस भी कहा जाता है, यानी सिंथेटिक सिंथेसिस गैस भी कहते हैं, ठीक है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड तो आपको याद रखना है। वाटर गैस किसे कहते हैं, सिंपली अगर आपसे पूछेगा वाटर गैस कौन है तो बहुत सारे ऑप्शंस में दिएगा C O two plus H two, C O plus H two, ठीक है, C O three plus H two, ऐसे करके कुछ दे देगा, या C O plus N two दे देगा। तो आपको क्या टिक करना है, C O plus H two जो है वो आपका क्या है, मिक्सचर है वाटर गैस का। As the mixture of CO and H2 is used for the synthesis of methanol and number of hydrocarbon यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, तो इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, सिंथेसिस गैस कहते हैं, क्योंकि ये आपके बहुत सारे हाइड्रोकार्बन के सिंथेसिस के लिए इंपॉर्टेंट होता है, बनाता है, ठीक है। Now days syn gas is produce from the sewage, sawdust, scrap wood, newspaper structure से भी हम इसको बना सकते हैं। The process of producing syn gas from the coal, इसको हम कोल गैसिफिकेशन कहते हैं। हालांकि ये थोड़ा केमिस्ट्री का बहुत अंदर का पार्ट है तो ये नहीं जाएंगे। तो सिंपल सी जो आपकी कहानी बनती है, इसमें आपका कार्बन होता है, इसको हम water से मिला देते हैं तो ये आपका कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाता है, जिसको हम प्यार से सीओ बोलते हैं, और एच टू बन जाता है। और इसी को ही हम क्या बोलते हैं, वाटर गैस बोलते हैं। और या इसके अलावा मैं इसको क्या कहूंगा, मैं इसको सिंथेसिस गैस कहूंगा, सिन गैस कहूंगा। क्वेश्चन बना के पूछ लेगा कि भैया इसको प्यार से सिन गैस क्यों कहते हो, तो मैं कहूंगा कि ये सिन नाम से स्पष्ट है कि सिंथेसिस कराता है, बहुत सारे चीजों की सिंथेसिस, हाइड्रोकार्बन की सिंथेसिस कराने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मेनली जो होता है ये आपका मिथेनॉल बनाता है, ठीक है। तो अगर आपसे ये पूछा मिथेनॉल आपको याद रखना है। The production of dihydrogen can be increasing by the reacting carbon monoxide of synthesis gas with steam in the presence of iron chromate as a catalyst. तो हालांकि यहाँ पे इस रिएक्शन की तीव्रता को आप बढ़ा सकते हैं, कौन से कैटालिस्ट का इस्तेमाल करेंगे, आयरन क्रोमेट का करेंगे, ठीक है, याद रख सकते हो तो इसको याद रख लेना। और इस रिएक्शन को हम वाटर गैस शिफ्ट रिएक्शन कहते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पे रिमूव हो गई है by scrubbing with the sodium arsenite solution. तो खैर इतना यहाँ पे नहीं जाना है। इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ Hydrogen के बारे में, ऑर्थो एंड पैरा Hydrogen, ये दो तरीके के कंफर्मेशन होते हैं, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट आपकी कहानी बनती है वो ये बनती है कि जो nucleus of a molecule also have a spin like electrons, if the spin of the nuclei का जो होता है दो Hydrogen एटम का अगर सेम डायरेक्शन में होता है तो हम उसको ऑर्थो कहते हैं, और अगर वो अपोजिट डायरेक्शन में कर रहे हैं तो हम उनको पैरा बोलते हैं। तो और ये Hydrogen के दो कंफर्मेशन होते हैं, एक ऑर्थो होता है, एक पैरा होता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये दो मॉलिक्यूल्स हैं जो कि एक, एक ही दिशा में रोटेशन कर रहे हैं, और यहाँ पे ये इधर कर रहा है और ये इस डायरेक्शन में कर रहा है, तो मैं इसको क्या कहूंगा, पैरा कहूंगा। ऑर्थो वाला बहुत ही कॉमन होता है, जो कि आपका ऑर्डिनरी Hydrogen जो होता है वो आपका ऑर्थो कंडीशन में होगा। एग्जाम में पूछा जाएगा कौन सा आपका मोस्ट कॉमन है, 75% जो होता है वो आपको ऑर्थो देखने को मिलेगा।
25% केसेस में आपको पैरा देखने को मिलता है, while at the low temperature ortho and para hydrogen इस तरीके से रेस्पेक्टिवली पाए जाते हैं। इसके बाद जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, द फिजिकल प्रॉपर्टी जो होते हैं दोनों के सेम होते हैं। Physical properties are same for both nuclear spin isomer except thermal conductivity में यहाँ पे डिफरेंस पाया जाता है। थर्मल कंडक्टिविटी जो होती है वो पैरा Hydrogen की ज्यादा होती है compare to the ortho hydrogen. और आर्थो एंड पैरा Hydrogen को हम प्यार से क्या बोलते हैं, एलोट्रॉप बोलते हैं। और ये एलोट्रॉप एक जगह और भी इंपॉर्टेंट आपने पढ़ा होगा, ठीक है, जब कभी भी किसी भी चीज के स्ट्रक्चर की वजह से, या जैसे फॉर एग्जांपल कोई स्ट्रक्चर में वेरिएशन या हाइब्रिडाइजेशन में वेरिएशन, ये भी एक टर्म याद रखिएगा, अगर किसी भी मॉलिक्यूल का मतलब सब कुछ सेम है, अब भाई Hydrogen तो ये भी है, H2 ये भी है, H2 ये भी है, लेकिन जो यहाँ पे जो मेन कहानी आई वो spin, spin of the nucleus की तो बात हो रही थी। न्यूक्लियस जो आपका है वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव किया तो हमने उसको पैरा बोल दिया, सेम डायरेक्शन में गया तो मैंने उसको ऑर्थो बोल दिया। तो जब पर्टिकुलर इन चीजों की वजह से कोई वेरिएशन आता है तो हम उसको केमिस्ट्री में एलोट्रॉप कहते हैं, ठीक है। तो एलोट्रॉप ऑफ Hydrogen जो होते हैं ये आपके आर्थो और पैरा होते हैं, which differ in the spin of the nucleus. अब यहाँ पे एक और क्वेश्चन जो कि मैंने आपको यहीं पर पेस्ट किया है, ICMR 2019 का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा है कि which of the following is not a mixture. अब यहाँ पे सोच रहे हो कि सर ये क्वेश्चन आपने क्यों लगा दिया, तो एक्चुअली में यहाँ पे मिक्सचर पूछा था। तो जब आपका ग्लास आप पढ़ोगे तो ये आपका दो चीजों का मिक्सचर होता है, स्टील भी आपका दो चीजों का मिक्सचर होता है। ये क्वेश्चन जो था वो फाइनल आंसर की में इस क्वेश्चन को ड्रॉप कर दिया गया था, क्योंकि एल्युमिनियम जो है वो आपका मिक्सचर नहीं है पहली बात तो। तो एल्युमिनियम जो होता है वो आपका एलिमेंट होता है। और दूसरा जो यहाँ पे ग्रेफाइट है, जो कि मैंने आपको ICMR के मेरे वीडियोस देखे होंगे तो मैंने आपको बताया था कि ग्रेफाइट एक ऐसा एलिमेंट है जो कि कार्बन से ही बनता है, जब आपने पढ़ा होगा, ठीक है। तो ग्रेफाइट जो होता है बेसिकली ये कहाँ पे पाया जाता है, तो ये आपकी जो पेंसिल होती है उसकी नोक में ग्रेफाइट होता है। या आपने कभी जीके की बुक में, जनरल नॉलेज की बुक में आपने पढ़ा होगा, तो ग्रेफाइट की लोकेशन अगर आपसे पूछा जाएगा तो पेंसिल की नोक जिस चीज की बनी होती है वो आपकी ग्रेफाइट होती है। और ग्रेफाइट और डायमंड, ये याद रखिएगा, डायमंड और ग्रेफाइट दोनों ही क्या होते हैं, एक दूसरे के एलाट्रॉप होते हैं, ठीक है। इनकी जो अगर आप एटॉमिक नंबर वगैरह देखोगे, केमिकल स्ट्रक्चर देखोगे तो सारी चीजें सेम होती है, बस यहाँ पे फर्क क्या आता है, हाइब्रिडाइजेशन का फर्क आता है। ये आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा, जब आप किसी चीज का हाइब्रिडाइजेशन निकालते हैं, जैसे मान लो सी एच फोर है तो ऐसे ही तो निकालते थे, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है या जो भी था, मतलब ऐसे करके जो, जो भी हम यहाँ पे करते थे, ठीक है। या और भी कुछ, अ, मॉलिक्यूल्स आपने देखा होगा कि आपने P C L four five का निकालने को कहा जाता था या कोई भी चीज, तो होता क्या है कि जो आपके हाइब्रिडाइजेशन का जो डिफरेंस आता है, ग्रेफाइट में एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है और डायमंड में एस पी थ्री होता है, ठीक है। तो आपको याद रखने के लिए बस याद रखना कि डायमंड की वैल्यू बहुत ज्यादा होती है तो हाइब्रिडाइजेशन भी इसका ज्यादा होता है। तो यानी कि एस पी थ्री जो होता है वो मेरे डायमंड का होता है और ग्रेफाइट जो होता है वो मेरा एस पी टू होता है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे बन सकता है। और Allotropes के जो एग्जाम्पल होते हैं उसमें आपका डायमंड और ग्रेफाइट होते हैं, एक दूसरे के एलाट्रॉप होते हैं। और Hydrogen के केस में भी मुझे आर्थो और पैराफॉर्म जो होती है वो मुझे एलाट्रॉप देखने को मिलती है। कोई कंफ्यूजन नहीं आया होगा।
ठीक है, अब इसी क्रम में थोड़ा सा मैं आगे बढ़ता हूँ और डाई हाइड्रोजन की अगर मैं फिजिकल प्रॉपर्टी की तरफ जाता हूँ तो जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कलरलेस है, ओडरलेस है, टेस्टलेस है, कंबस्टिबल गैस है, it is a lighter than air. ठीक है, डाई हाइड्रोजन जो है ये आपका एयर से हल्की है, water में इनसॉल्युबल होता है। Its other physical property along with those of deuterium are given in the table 9.1 में, जो हमने ऑलरेडी देख लिया। केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करते हैं तो केमिकल बिहेवियर ऑफ डाई हाइड्रोजन जो आपका होता है to a large extent by the bond dissociation enthalpy, the hydrogen bonding यहाँ पे होता है, डिसोसिएशन एंथैल्पी हाईएस्ट होती है। तो ये सब कहानियां थोड़ा बहुत देख लीजिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके अलावा हाइड्रोजन डाई हाइड्रोजन जो होता है ये इनर्ट होता है, एट द रूम टेम्परेचर पे कोई रिएक्शन नहीं शो करता है due to the high H H bond enthalpy की वजह से। Thus the atomic hydrogen is produce at a high temperature पे हम प्रोड्यूस करते हैं इन द इलेक्ट्रिक आर्क और under ultraviolet radiation. Since its orbital is incomplete होता है with one S one electronic configuration, it does combine with almost all the element के साथ ये आपका रिएक्शन बना लेगा, क्योंकि इसको अपना ऑक्टेट कह लीजिए या इसको अपना एक इलेक्ट्रॉन या तो इसको लॉस करना है या तो एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करना है। ठीक है, तो इसी वजह से क्या करता है, या तो ये लॉस करेगा या तो ये ग्रहण करेगा। ठीक है, और या तो फिर ये क्या कर सकता है, कोवेलेंट बॉन्ड बना लेगा, कहेगा कि म्यूचुअलिज्म कर लीजिए, हम दोनों में कोवेलेंट बॉन्ड बना लेते हैं। ठीक है, तो ये कहानी ये कर सकता है। इसके बाद the chemistry of the dihydrogen can be by the, ये कौन कौन से रिएक्शन करता है, तो हैलोजन के साथ जब रिएक्शन करता है तो ये हैलाइड्स बनाएगा, जो कि आपका इस तरीके से आपका बन जाएगा। फ्लोरीन अगर even in the dark the iodine it require as a catalyst. तो कुल मिला के ये सारी कहानी है कि ये हैलोजन के साथ रिएक्शन करेगा, डाई ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके ये water का फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, बस इतनी कहानी आपको याद रखनी है। नाइट्रोजन के साथ जब ये रिएक्शन करता है तो ये आपने केमिकल इक्विलिब्रियम में बहुत ही फेमस आपने एक प्रोसेस पढ़ा होगा अमोनिया बनाने का, इसके बिना तो आपने केमिस्ट्री नहीं पढ़ी होगी इलेवन ट्वेल्थ में, जहां पे हम थ्री एच टू और एन टू को लेते थे। आयरन यहाँ पे कैटालिस्ट का काम करता था, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे हम रिएक्शन करा के दो अमोनिया मॉलिक्यूल बनाते थे और इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं, हैबर प्रोसेस बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, रिकॉल याद आ गया होगा, मुझे पूरा विश्वास है। रिएक्शन विथ मेटल्स के साथ ये रिएक्शन करेगा तो हाइड्राइड बनाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। मेटल आयन के साथ रिएक्शन करके मेटल ऑक्साइड्स बनाएगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड के साथ भी ये अपना दुनिया भर का रिएक्शन करके क्या बनाएगा, हाइड्रोजिनेटेड प्रोडक्ट्स बनाएगा। ठीक है, तो ये वाली कहानी हो गई। इसके अलावा हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन के लिए जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड से करके जो बनाता है, hydrogenation of the vegetable oils using nickel as a catalyst के तरीके काम करता है, गिव्स करता है हमको एडिबल फैट्स मिलता है, ये रिएक्शन आपको दी गई है। Hydroformylation of a olefin yields aldehyde which further undergo reduction to give alcohol. तो खैर ये अलग विषय हो जाएगा। हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन जो आपके देसी घी वगैरह बनते हैं उन्हीं की बात की जा रही है, तो उसमें निकिल जो होता है वो आपका एज अ कैटलिस्ट के तरीके कार्य करता है, ये आपने पढ़ा होगा। ठीक है, अब डाई हाइड्रोजन का हम यूज कहाँ कहाँ करते हैं, इसको एक बार वापस से देख लीजिए। Largest single use of dihydrogen is in the synthesis of ammonia बनाने में करेंगे, और अमोनिया हम कैसे बनाएंगे, हैबर प्रोसेस से बनाएंगे, बस इतना याद रखना, हो सकता है एग्जाम में आ जाए। Which is use in the manufacture of nitric acid and nitrogenous fertiliser. Dihydrogen use in the manufacture of वनस्पति घी बनाने में भी हम यूज करते हैं। कौन सी रिएक्शन होगी, हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन होगी of the polysaturated vegetables oils like soybean, cotton. Manufacture of bulk organic chemical methanol बनाने में हम हाइड्रोजन का यूज करते हैं, जो कि आपको ऑलरेडी मैंने बता दिया। कोबाल्ट यहाँ पे क्या होगा, मेरा कैटालिस्ट होगा, जो कि हमने इसके रिगार्डिंग चर्चा किया था कि ये आपका क्या बनाता है, मिथेनॉल वगैरह बनाने के कार्य आता है। ठीक है, ये वाली कहानी थी ना, सिंथेटिक गैस वगैरह जो बनती है वो आपके अल्टीमेटली मिथेनॉल या हाइड्रोकार्बन्स वगैरह को बनाने के काम आता है। इसके अलावा जो आपको याद रखना है, widely use in the manufacture of hydride भी बनाएगा, हाइड्रोजन क्लोराइड बनाता है, केमिकली हम इसको यूज करते हैं, use for the preparation of hydrogen chloride, यानी कि एचसीएल बनाने के काम आ जाएगा। मेटलर्जी प्रोसेस में हम इसको यूज करते हैं, reduce heavy metal oxide to the metal. Atomic hydrogen and oxy hydrogen torches find use of cutting and welding process में हम इसको यूज करते हैं। Atomic hydrogen atom produce by disposition dissociation of dihydrogen with the help of electric arc are allowed, ये किया जाएगा, इसको नहीं जानिए। रॉकेट फ्यूल में हम इसको यूज करते हैं, use in the rocket fuel में हम करते हैं, इन the space research में इसको काफी यूज किया जाता है। ठीक है, तो ये सारे बुलेट्स पॉइंट्स याद रखिएगा। Dihydrogen is use in the fuel cell for generating electrical energy, it has many advantage over the conventional fossil fuels वगैरह से काफी एडवांटेज होता है। तो ये सब परिभाषाएं हैं, इसको पढ़ लेना, इससे कोई पोल्यूशन नहीं होता है, रिलीज ग्रेटर एनर्जी करता है पर यूनिट मास। इसके अलावा when vegetables oils, ये इंपॉर्टेंट एक पॉइंट्स मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है, इसको बहुत ध्यान से समझ लो बेटा कि when vegetables oil are expose to air for prolonged period, the double bond जो प्रेजेंट होते हैं आपके ऑयल्स में अंडरगो ऑक्सीडेशन हो जाता है और ऑयल्स बिकम रैंसिड हो जाती हैं, दे डेवलप अनप्लीजेंट ऑर्डर। कभी आपने देखा होगा कि जब आपने, जब आपके कोई ऑयल्स रहे होंगे, वेजिटेबल्स ऑयल्स या घी वगैरह कभी-कभी जो होती है वो बदबू करने लगती हैं। तो होता क्या है कि उस केस में उनके डबल बॉन्ड जो होते हैं, पहली बात तो वो ब्रेक हो जाते हैं, और इसकी वजह से क्या होता है, जो टेस्ट होता है, अ, अनप्लीजेंट ऑर्डर और टेस्ट आपको देखने को मिलता है due to formation of the lower aldehyde या कार्बोक्सिलिक एसिड बनते हैं। तो खैर आपको इतना नहीं जानना है, बस आपको ये याद रखना है इस पर्टिकुलर टर्म को क्या बोलते हैं, रैनिसिडिटी बोलते हैं। ये आपने जब भी आप, अ, फैटी एसिड पढ़ोगे तो वहां पे आपको मिलेगा रैनिसिडिटी ऑफ द बटर, ये आपने पढ़ा होगा, एक टर्म होता है, ठीक है। तो रैनिसिडिटी ऑफ द बटर वगैरह देखने को मिलता है, मतलब जो आपके घी वगैरह होते हैं या ऑयल्स वगैरह होते हैं वो खराब हो जाते हैं, उनमें अनप्लीजेंट ओडर यानी कि बहुत तरीके गंदे तरीके की बदबू आने लगती है। तो इसको प्रिवेंट करने का तरीका क्या होता है, चूंकि यहाँ पे ऑक्सीडेशन रिएक्शन हो रहा है तो कॉमन सी बात सोचो कि मैं क्या कर दूं, मैं कोई एक एंटीऑक्सीडेंट को अगर ले आऊं तो मैं इस प्रोसेस को कम कर सकता हूँ, ठीक है। एंटीऑक्सीडेंट को मैं ले आऊं तो ये प्रोसेस को मैं रोक सकता हूं। तो रैनिसिडिटी ऑफ द बटर को रोकने के लिए कौन सा विटामिन जो है आप यूज करोगे, तो विटामिन चैप्टर को रिकॉल करो, कौन सा आपका एंटीऑक्सीडेंट होता है, आपका विटामिन ई जो होता है वो आपका एंटीऑक्सीडेंट होता है। तो ये क्वेश्चन आप याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे एमएससी एंट्रेंस में ये क्वेश्चन आपको मिलता है, ठीक है। तो आया हुआ क्वेश्चन है, हो सकता है आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कि रैनिसिडिटी ऑफ द बटर को अगर आपको कंट्रोल करना है तो आप कौन से एंटीऑक्सीडेंट का यूज करेंगे, तो अगर मोस्ट प्रोबेबली वहां पे विटामिन ई ही आपको दिया होगा, और अगर बहुत घुमाएगा, अगर कोई भी विटामिन आपको नहीं दिया है तो कोई भी उसमें एक आपको एंटीऑक्सीडेंट का नाम वहां पे ट्रेस करना होगा, ठीक है। तो ये कहानी आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर में हम एच टू ओ टू को पढ़ेंगे। बाकी यहाँ तक मुझे जो लगता है कि जो इंपॉर्टेंस कहानी थी वो मैंने कवर कर दिया है बुलेट्स पॉइंट्स में। इन सारी चीजों को नोट डाउन कर लीजिएगा, अगर किस्मत सही रहेगी तो इसमें से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। इसके बाद हम एच टू ओ टू को पढ़ेंगे, कुछ और भी इंफॉर्मेशन को देखेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीजें आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you very.